दोस्तों, बांग्लादेश में एक मुसीबत खत्म नहीं हुई कि दूसरी मुसीबत आ गई। दोस्तों, बांग्लादेश में शेख हसीना के जाने के बाद भारत ने राइस चावल का एक्सपोर्ट बैन कर दिया। दोस्तों, बांग्लादेश का मुसीबत और देखा नहीं जा रहा है। देखिए कैसे ये लोग पानी के ऊपर तैर रहा है और अब फिर बांग्लादेश में विशाल बाढ़ आ गया। लेकिन भारत और बांग्लादेश के बीच का पुराना मुद्दा अब भी खत्म नहीं हुआ कि बांग्लादेश की अंतरिम सरकार ने भारत पर एक नई आरोप थोप दी है। और देखा जाए तो बांग्लादेश की सोशल मीडिया और वहां के अधिकारियों के साथ साथ उनकी नई अंतरिम सरकार मोहम्मद यूनुस का गुस्सा भारत के ऊपर ही देखने को मिल रहा है, जिसके कारण बांग्लादेश में अब जो कुछ भी हो रहा है उसका सीधा आरोप भारत के ऊपर लगाया जा रहा है। दरअसल हाल ही में बांग्लादेश में बाढ़ आ गई, जिसके कारण लगभग 35 लाख लोगों को अपनी घर और जगह को छोड़कर दूसरे प्लेस पर आसरा लेना पड़ा। लेकिन बांग्लादेश की नई सरकार और वहां के अधिकारी भारत के विरोध में इतना ज्यादा जुट चुके हैं कि इसका सीधा आरोप भारत को ठहराया जा रहा है। जी हां साथियों, आप यहां पर साफ साफ देख पाएंगे कि बांग्लादेश के पूर्वी एरिया में जो बाढ़ आई है, इसके कारण भारत और बांग्लादेश की नई अंतरिम सरकार के बीच में एक नया विवाद और फसाद शुरू हो गया है, क्योंकि इस बाढ़ के कारण भारत को यह आरोप ठहराया जा रहा है जिसके लिए बांग्लादेशी छात्रों ने मिलकर प्रोटेस्ट किया और उन्होंने भारत को चैलेंज दी। यहां तक कि सोशल मीडिया पर भी ऐसे पोस्ट डाले गए जिनमें दावा किया गया कि यह जानबूझकर भारत ने किया है। हालांकि भारत इस बात से हैरान है कि हम लोगों द्वारा इस तरीके का कोई एक्शन भी नहीं लिया गया और हम पर झूठा आरोप बांग्लादेश की तरफ से ठोका जा रहा है। पूरी डेवलपमेंट क्या है और भारत इस समस्या का निपटान कैसे करेगा, इस वीडियो में समझते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। दरअसल देखा जाए तो बांग्लादेश की पूर्व पीएम शेख हसीना जब से भारत में आई है, तब से बांग्लादेश की नई सरकार की तिरछी नजर भारत पर देखने को मिल रही है। लेकिन अब लोगों से या सुनने को मिल रहा है कि शेख हसीना और PM Modi ने मिलकर बांग्लादेश में इस बाढ़ को छोड़ा है और यह मुद्दा भारत और बांग्लादेश की नई सरकार के बीच में अभी तक मीटा नहीं था कि उसके पहले बांग्लादेश की नई अंतरिम सरकार ने भारत के लिए एक नई मुसीबत खड़ी कर दी। और यह बात एक दिन पहले की है जब बांग्लादेश में बाढ़ आ गई और यह बाढ़ कोई छोटी मोटी बाढ़ नहीं है, बल्कि इस बाढ़ में बांग्लादेश के लगभग आठ बड़े बड़े जिले डूब गए, जिसके कारण लगभग 30 लाख लोगों को अपनी जगह छोड़कर दूसरी जगह पर अचानक भागना पड़ा। लेकिन बेचारा भागे तो भागे कैसे, चारों तरफ पानी से भरा हुआ है और इसमें कम से कम दो लोग मारे भी गए। यहां तक कि जितने भी लोगों के घर इस एरिया में थे वह सभी डूब गए और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जो बड़े बड़े बिल्डिंग थे वह भी अंदर धंस गया और काफी ज्यादा नुकसान हुआ। यानी कि एक तरीके से बांग्लादेश की अर्थव्यवस्था पहले से ही सड़क पर आने के लिए तैयार थी और इसी बीच बांग्लादेश को एक और बहुत बड़ा झटका मिल गया। हालांकि यहां तक तो बात ठीक थी, लेकिन बात तब बिगड़ती है जब इसका सीधा आरोप बांग्लादेश की सोशल मीडिया, वहां के स्टूडेंट और साथ ही नई सरकार की तरफ से भारत पर लगाया जाता है। लेकिन भारत ने ऑफिशियल यह बात बताई है कि बांग्लादेश की तरफ से झूठा अंजाम लगाया जा रहा है और हम लोगों की तरफ से कोई भी इस तरीके के डैम नहीं खोले गए हैं जिससे बांग्लादेश में बाढ़ आ गई है। लेकिन बांग्लादेश के ज्यादातर लोग और वहां की नई सरकार भारत के विरोध में इतना ज्यादा गिर गई है कि शायद भारत की यह बात भी उनको झूठा लग रहा है। उनका मानना है कि भारत ने जानबूझकर बांग्लादेश को डुबाने की कोशिश की है। लेकिन अब यहां पर सवाल आता है कि बांग्लादेश की तरफ से भारत पर सीधा इल्जाम क्यों लगाया जा रहा है। तो इसके लिए सबसे पहले आप इस गूगल मैप पर नजर डालिए। यह है हमारा भारत देश और यहां पर भारत के बीच में मौजूद है बांग्लादेश और यहीं पर बांग्लादेश के पूर्वी साइड में भारत का Tripura rajya मौजूद है। उसके बाद बांग्लादेश और त्रिपुरा के इस मैप पर नजर डालिए जिसमें यह वाला एरिया बांग्लादेश का है जहां पर इस समय बाढ़ आई है और Tripura rajya का जो यह वाला पॉइंट दिख रहा है, यहीं से गोमती नदी बांग्लादेश के कई क्षेत्र से होकर गुजरती है और पहले के समय में इसी नदी के कारण बांग्लादेश में उन इलाकों में बाढ़ आ जाता था जहां पर इस समय बांग्लादेश के कई जिले डूब गए हैं। लेकिन भारत ने आज से कई साल पहले Tripura rajya में गोमती नदी के इस वाले पॉइंट पर एक बहुत बड़ा डम्बू डैम बनाया, जिसके बाद से देखा जाए तो अभी तक बांग्लादेश में इस तरीके के बाढ़ नहीं आ रहे थे। यानी कि एक तरीके से देखा जाए तो भारत ने गोमती नदी के पानी को कंट्रोल में लेकर बांग्लादेश में बाढ़ आने से बचा लिया था। लेकिन इसी बीच अचानक बांग्लादेश के इन्हीं इलाकों में काफी ज्यादा बाढ़ आ गई है तो बांग्लादेश के लोग और वहां की सोशल मीडिया के साथ साथ वहां की अंतरिम सरकार सीधा भारत पर आरोप लगा रही है कि बांग्लादेश से चल रहे विवादों के बीच भारत ने जानबूझकर इस डैम को खोल दिया है, जिसके कारण बांग्लादेश के कई जिले और शहर डूब गया हैं। आपको बता दें कि डम्बू डैम दोनों देशों की सीमा से काफी ज्यादा दूर है और बांग्लादेश बॉर्डर से लगभग 120 किलोमीटर की दूरी पर बना हुआ है। वैसे तो यह एक छोटा डैम है जो कि 30 मीटर ऊंचाई तक बनाया गया है और आपको जानकर हैरानी होगी कि इस डम्बू डैम में टरबाइन के माध्यम से Tripura rajya में जो भी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है उसमें से 40 मेगावाट की बिजली अकेले बांग्लादेश को ही सप्लाई की जाती है। अगर यह डम्बो डैम नहीं हुआ तो बांग्लादेश में बिजली नहीं होगी। दोस्तों, भारत ने भले ही बांग्लादेश को यह बात बता दिया है, हमने इस तरीके के कोई भी डैम नहीं खोला है जिससे बांग्लादेश में बाढ़ आ जाए। फिर भी बांग्लादेश के अधिकारियों का इस बात पर शक है कि त्रिपुरा में भारी बारिश के, के कारण इस डैम पर हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट से खुद की बिजली जरूरत को पूरा करने के लिए भारत ने इसका कोई बड़ा दरवाजा खोल दिया है।
हालांकि यहां पर बात साफ है कि बांग्लादेश की नई सरकार की तरफ से भारत पर झूठा अंजाम लगाया जा रहा है, लेकिन यहां सोचने वाली बात यह है कि बांग्लादेश और भारत के बीच एक विवाद खत्म नहीं होता कि उनकी तरफ से दूसरा विवाद टेंशन शुरू कर दिया जाता है, क्योंकि इसके अलावा एक और चौंकाने वाली खबर सामने आ रही है जिसने भारत को सोचने पर मजबूर कर दिया। दरअसल आप देख पाएंगे कि बांग्लादेशी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने पांच भारतीयों को गिरफ्तार कर लिया है और उन पर सीधा स्मगलिंग का क्लेम ठोका जा रहा है। दोस्तों, बांग्लादेश और भारत का विवाद इजराइल और फिलिस्तीन के जैसा हो गया है। दोस्तों, हमें डर है कि दोनों देशों में कहीं बड़ा युद्ध ना हो जाए। दरअसल मवेशियों को बचाने के लिए बीएसएफ की सहायता करते समय बांग्लादेश की फोर्स ने पांच भारतीय नागरिकों को हाल ही में गिरफ्तार कर लिया है और बांग्लादेश की तरफ से इन पर सीधा आरोप ठोका जा रहा है कि यह पांच भारतीय नागरिक डिफेंस हथियारों की सप्लाई कर रहे थे। और भारत को हैरानी तब हुई जब बांग्लादेश से इन्हें रिलीज करके भारत देश भेजने की बात की गई, तो इन पर सीधे तौर पर हथियारों की स्मगलिंग का आरोप लगाते हुए इन्हें भेजने से इनकार किया जा रहा है। दोस्तों, पिछले कई सालों के भीतर ऐसा पहली बार हो रहा है जब बांग्लादेश की तरफ से किसी भारतीय नागरिक को छोड़ने से इनकार किया जा रहा है और भारत की तरफ से अभी भी कोई कंफर्मेशन नहीं दिया गया है कि क्या यह वाकई में स्मगलिंग कर रहे थे या फिर वैसे ही गिरफ्तार करके बांट की तरह झूठी आरोप का केस भी लगाया जा रहा है। यानी कि जिस तरीके से भारत पर आरोप लगाया जा रहा है, इससे यह बात साफ होती है कि बांग्लादेश की नई सरकार भारत से बार बार पंगा लेने की कोशिश कर रही है। फिलहाल भारत की तरफ से अभी भी इन्हें छुड़ाने की बात हो रही है, लेकिन देखना यह होगा कि बांग्लादेश आगे चलकर इन पांचों भारतीय नागरिक को छोड़ता है या फिर इन्हें जेल में कैद कर देता है। बाकी आप लोगों का इसके बारे में क्या राय है, अपनी राय कमेंट में जरूर बताइए और इस वीडियो को एक लाइक करके अपने प्यारे दोस्तों तक शेयर जरूर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके कि देश में क्या हो रहा है। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेलेक्ट करें। जय हिंद, धन्यवाद।